नमश्कार, महाराष्टर के गवर्नर, स्री बगत्स्री कोश्यारी जी, स्रीमान देवेंद्र प्रणविज्जी, स्रीमान सुपाज देशाई जी, East University Founder President, Professor S.B. मुझमधार जी, Principal Director, Dr. Vidya A. Rautkekraji, सभी Faculty Members, विशिष्ट अतिधिकन और मेरे युवासाथियों, आज आप सरस्वती का धाम, वैसी एक तपो भूमी का, जिसकी गोल्डन वैल्यूज है, और गोल्डन हिश्ट्री है, इसके साथ साथ, एक इंस्टिटूशन के रूप में, Symbiasis, अपनी गोल्डन जुबिली के मुकाम तक पहुचा है, एक संस्थान की स्यात्रा में, कितने ही लोगों का युगदान होता है, अनेक लोगों की सामुहिक भागिदारी होती है, जिन स्टूडन्स ने यहां से पढ़कर, Symbiasis के वीजन और वैल्यूज को, अड़प किया, अपनी सक्सेश से Symbiasis को पहचान दी, उन सब का भी इस जर्णी में उतना ही बड़ा युगदान है, मैं इस अवसर पर सभी प्रोफेसर्स को, सभी स्टूडन्स को, और सभी अलुमनाई को धेरों बढ़ाई देता हूँ, मुझे इसी गोल्डन मॉमेंट पर, आरोग यधाम कॉंप्लेक्स के लोकारपन का आउसर भी मिला है, मैं इस नई शुरुवात के लिए, पूरी सिंबाइसिस फैमिली को अनेक अनेक शुबकामनाई देता हूँ, मेरे जुआ साथियों, आप एक ऐसे इंस्टिट्यूट का हिस्सा है, जो वसुद है कुटमकम के भारत के मूल विचार पर निर्मित है, मुझे ये भी बताया गया है, कि सिंबाइसिस ऐसी उनिवर्सिटी है, जहां वसुद है कुटमकम पर अलग से कोर्ष भी है, ज्यान का व्यापक प्रसार हो, ज्यान पूरे विश्व को एक परिवार के रूप में जोडने का माध्यम बने, ये हमारी परंपरा है, ये हमारी संस्कृती है, ये हमारे संस्कार है, मुझे खुशी है कि ये परंपरा हमारे देश में आज भी जीवन्त है, मुझे बताया गया है, कलकेले सिम्बाइसिस में ही दुनिया के 85 कंट्री के 44,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स यहां पढ़ते हैं, अपने कल्चर्स को साजा करते हैं, यानि भारत की प्राचिन विरासत आधुनिक अवतार में आज भी आगे बढ़ रही है, सात्यों, आज इस संस्तान के चात्र उस जनरेशन को रिप्रेजन कर रहे हैं, जिसके सामने infinite अपर्चुनिटीज हैं, आज हमारा ये देश दुनिया की सबसे बड़ी एकोनामिजमे से शामील है, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हब, स्टार्ट अप इकोसिस्टिम, आज हमारे देश में हैं, स्टार्ट अप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया, मेक इन इंडिया, और आत्म निर्भर भारत जैसे मिशन, आपके एस्पिरेशन को रिप्रेजन कर रहे हैं, आज का इंडिया, इनोवेट कर रहा है, इंप्रूव कर रहा है, और पूरी दुनिया को इंफ्लूएंस भी कर रहा है, आप पूरे में रहने वाले लोग तो और अच्छी तरह जानते हैं, कि कोरोना वैक्षिन को लेकर भारत ने किस तरह पूरी दुनिया के सामने अपना सामर से दिखाया है, अपि आप लोग युक्रेन संकट के समय भी देख रहे हैं, कि कैसे ऑपरेशन गंगा चला कर भारत अपने नागरिकों को युद्ध खेत्र से सुरक्षित बाहर निकाल रहा है, दुनिया के बड़े-बड़े देशों को ऐसा करने में कई मुसिबते जेलनी पड़ रही है, लेकिन ये भारत का बढ़ता हुआ प्रभाव है, कि हम हजारों चात्रों को वहां से अपने वतन वापस ला चुके हैं, साथियों, आपकी जनरेशन एक तरह से खुश नशीब है कि उसे पहले वाली डिफेंसिव और डिपेंडेंट साइकोलोजी का नुक्षान नहीं उठाना पड़ा, लेकिन देश में अगर ये बढ़लाव आया है, तो इसका सबसे पहला क्रेडिट भी, आप सभी को जाता है, हमारे युवा को जाता है, हमारे यूद को जाता है, अब आप देखिए हुदान के तौर पर, जिन सेक्टर्स में देश पहले अपने पैरों पर आगे बढ़ने के बारे में सोचता भी नहीं था, उन सेक्टर्स में अब हिंदुस्तान ग्लोबल लीडर बनने की रापर है, मोबाइल मेनिफेक्टरिंग का एक्जामपल हमारे सामने आए, कुछ साल पहले तक हमारे लिए मोबाइल मेनिफेक्टरिंग और ऐसे ही न जाने कितने इलेक्ट्रॉनिस्ट का एक ही मतलब था, इंपोर्ट करो, दुनिया में चच्चे हैं कहीं से लियाओ, डिपेंज सेक्टर में हम दसकों से ये मान कर चल रहे थे, कि जो दूसरे देश हमें देंगे, हम उसी के भरोसे कुछ कर सकते हैं, लेकिन आज स्थीती भी बड़ली हैं, पर स्थीती भी बडले हुए हैं, मोबाइल मेनिफेक्टिरिंग में भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश बनकर के उपरा है, साथ साल पहले, साथ साल पहले भारत में सिरफ दो मोबाइल मेनिफेक्टिरिंग कम्पनिया थी, आज दो सो से ज़्यादा मेनिफेक्टिरिंग युनिट्स इस काम में जुटी हैं, डिफेंस में भी दुनिया के सबसे बड़े इंपोर्टर देश की पहचानवाला भारत, आज डिफेंस एक्सपोर्टर बन रहा है, आज देश में दो बड़े डिफेंस कोरिडोर बन रहे हैं, जहां बड़े से बड़े आदुनिक अतियार बनेंगे, देश की रक्षा जरुतों को पूरा करेंगे, साथियों आजादी के 75 साल में हम, एक नए भारत के निर्मान के नए लक्षों के साथ आगे बढ़ रहे हैं, इस अमरत अभ्यान का नेतरुत्व हमारी युवापीडी को ही करना है, आज सौफ्वेर इंडेस्ट्री से लेकर हेल्थ हेक्टर तक, AI और AR से लेकर, Automobile और EV तक, Quantum Computing से लेकर, Machine Learning तक, हर फिल्म में नए मोके मन रहे हैं, देश में Geo-Special Systems, Drone से लेकर के Semiconductor, और Space Technology तक लगातार रिफार्म्स हो रहे हैं, ये रिफार्म्स, सरकार का रेकौर्ड बनाने के लिए नहीं है, ये रिफार्म्स, आपके लिए अवसर लेकर के आये है, और ये मैं कह सकता हूँ, ये रिफार्म्स, आपके लिए हैं, नौजवानों के लिए हैं, आप चाहे Technical Film में हो, Management Film में हो, या मेडिकल फिल्म है मैं समझता हूँ ये जो सारी उपर्चुनिटीज पादा हो रही है वो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है आज देश में जो सरकार है वो देश के युवाओं के सामर्थ पर आपके सामर्थ पर भरोसा करती है इसलिए हम एक के बाद एक अनेख सेक्टर्स को आपके लिए खोलते जा रहे हैं इन अवसरों का खूब फाइदा आप उठाईए इंतजार मत किजिए आप अपने स्टार्ट सब शुरू करिए देश की जो चुनोतियां है जो लोकल समस्या हैं उनके समाधान यूनिवर्सिटीस से निकलने चाहिए नव जवानों के दिमाग से निकलने चाहिए आप यह हमेसा याद रखिए कि आप चाहें जिस किसी फिल्म में हो जी तरह आप अपने केरियर के लिए गोल्ट सेट करते हैं उसी तरह आपके कुछ गोल्ट देश के लिए भी होने चाहिए अगर आप टेक्निकल फिल्ड से हैं तो आपके इनोवेशन्स आपका काम कैसे देश के काम आ सकता है क्या आप कोई ऐसा प्रोड़क्ट डेवलप कर सकते हैं जिसे गाउं के किसान को हेल्प मिले रिमोट एरियाज में स्टूडेंस को कुछ मदद हो सके इसी तरह अगर आप मेडिकल फिल्ड में है तो हमारे हेल्थ इंफ्रास्टेक्टर को कैसे मजबूत किया जाए कैसे गवावों में क्वालिटी हेल्थ सर्विस उप्लबत हो इसके लिए आप टेक फ्रेंड्स के साथ मिलकर नए स्टार्ट अप्लान कर सकते हैं आरोग्य धाम जैसे भी जिस वीजन का सिंबोसाइज ने शुरू किया है ये भी पुरे देश के लिए एक मॉडेर के रुप में काम आ सकता है और जब मैं आरोग्य की बात कर रहा हूं तो आप से ये भी कहूंगा कि अपनी फिटनेस का भी ध्यान जुरू रखेगा खूब हंसी है अभी नहीं बात बहे जौक्स मारी है खूब फिट रही है और देश को नई उचाई पर लेकर जाईए हमारे गोल्स जब परसनल ग्रोथ से बढ़कर नेशनल ग्रोथ के साथ जुड़ जाते हैं तो राष्ट निर्मान में स्वयम की भागिदारी का एहसास बढ़ जाता है साथियो आज जब आप अपनी उनिवर्सिटी के पचास वर्ष के मुकाम को सलिब्रेट कर रहे हैं तो मैं इस सिंबाइसिस फैमिली से कुछ आगरह करना चाहता हूँ और जब यहां बैटे हुए लोगों को नहीं आपको भी आगरह करना चाहता हूँ क्या सिंबाइसिस में हम एक परंपरा विक्सित कर सकते हैं क्या कि हर वर्ष किसी एक थीम के लिए डेडिकेट किया जाए और यहां जो भी लोग है किसी भी फिल्ड में होंगे वे एक साल अपने बाकी कामों के उपरांत इस एक थीम के लिए उनका कोई न कोई डेडिकेशन योगदान भागिदारी इनिशेटिव होना चाहिए अभी से मानो ताह करे कि जब गोल्डल जमिरी बना रहे हैं तो नेक्ट फाइव यर पांच साल 2022 का थीम कौन सा होगा 2023 का थीम कौन सा होगा 2027 का थीम कौन सा होगा क्या अभी से हम तहे कर सकते हैं और जैसे एक थीम मैं बताता हूँ जरूरी नहीं कि इसी थीम पर चलना चाहिए आपकी अपनी योजना से बनाईए लेकिन हम तुहां लीज़े सोच लीजिए कि वे ग्लोबल वार्मिंग ये विशे ले लिया 2022 पूगर आए हमारा परिवार ग्लोबल वार्मिंग के हर पहलू उसी का अध्यन करे उसी पर रिसर्च करे उसी पर सेमिनार करे उसी पर कार्टून बनाए उसी पर कथाएं लिखे उसी पर कविताएं लिखे उसी पर कुछ एक्विप्मेंट मैनिफेक्टर करे याने बाकी सब करते करते एक अतिरिक्त काम एक थीम ले ले लोगों को भी जागरूट करे उसी प्रकारते जो हमारे कोस्ट्रल यह आज है या पिर समूद्र पर क्लाइमेट चेंज के प्रभाव पर भी हम लोग काम कर सकते हैं ऐसे ही एक्तिम हो सकती है कि हमारे बॉर्डर यह है आज के विकास के लिए जो हमारे अक्षरी गाउँ है जो हमारी सीमा की सुरक्षा में सेना के साथ कंदे से कंदा मिला करके जीजान से जुटे रहते हैं एक प्रकार से P.D. दर. P.D. वो हमारे देश के रक्षक है कि हम युदरिशिटी के द्वारा हमारे परिवार में हमारे border development का प्लान क्या हो सकता है इसके लिए university के students उस इलाके का tour करें वहां के लोगों की दिक्कते समझें फिर यहां आ करके बैठ करके चर्चा करें समाधान खोच के निकालें आपकी university एक भारत त्रेश्ट भारत की भावना को मजबुत करने के लिए वसुदेव कुटुम क समझ भी कि उस सपना भी साकार तब होता है जब एक भारत स्रेश्ट भारत का सपना साकार होता है कि युणिवर्सिटी माए एक शेत्र के शात्रा दूसरे शेत्र की भासाओं से के भी बहुत कुछ सब्द सिखें तो और भी बहतर होगा आप लोग लक्षन रख सकते हैं कि जब सिंबर्सिटीस का शात्र जब यहां से पढ़कर निकलेगा तो मराठी समेट भारत की पांच अन्य भासाओं के कम से कम सो सब्द हंड्रेड वर्स उसको पक्के याद होंगे और जीवन में उसकी उप्योगिता उसको पता होगी हमारे आजादी के अंदोलन का इतियास इतना समर्द है इस इतियास के किसी पहलू को आप डिजिटल करने का काम भी कर सकते हैं देश के युवाओं में NSS, NCC के तरह हम किस तरह और नहीं अक्टिविटीज को बढ़ावा दे सकते हैं इस पर भी ये पूरा परिवार मिल करके काम कर सकता है जैसे वाटर सिक्यूरिटी का विशे हो, एग्रिकल्चर को टेकनोलोजी से जोडने का विशे हो स्वाइल हेल्ट टेस्टिंग से लेकर के फूट प्रोड़क्ट की स्टोरेज और नेचनल फार्मिंग तक आपके पास रिसर्ट लेकर जांगुरुत्ता बढ़ाने के लिए बहुत से टॉपिक्स है ये टॉपिक क्या होगे इसका निर्णे मैं आप पर छोड़ता हूँ लेकिन जरूर कहूंगा कि देश की आवशक्ताओं को देश की समस्याओं के समाधान को आप अपने उन विश्वों को चुनिए ताकि हम सारे नवजवान सारे यंग माइंड मिल करके इतनी बड़ा इंफ्रस्रेक्टर है वेवस्ता है हम कुछ न कुछ सॉलूशन दे देश को और मैं आपको निमंतन दे रहा हूँ कि आप अपने सुजाओं और अनुभवों को सरकार से भी साजा करिएगा इन तिम्त पर काम करने के बाद आप अपनी रिसर्च आपके रिजल्ट आपके आइडियाज आपके सुजाओं प्रधानमत्री कारेले को भी बेज सकते हैं कि जब यहां के प्रफेसर्स यहां की फैकल्टी यहां के छात्र मिलकर इस अभियान का हिस्सा बनेंगे तो बहुत अदभूत नतीजे निकलेंगे आप कल्पना कीजिए आज आप 50 साल मना रहे हैं जब 75 साल मनाएंगे और 25 साल में देश के लिए पचीस थीम पर पचास पचास हजार माइंडों ने काम किया हो कितना बड़ा संपूर्ट आप देश को देंगे और मैं समझता हूँ इसका बहुत बड़ा फाइदा सिम बाइसे स्टूडेंस को वही होगा आखिर मैं मैं सिम बाइसे स्टूडेंस को एक और बात कहना चाहता हूँ इस संस्तान में रहते हुए आपको अपने प्रोफिसर से, टीचर से, अपने सात्यों से बहुत कुछ सिखने को मिला हुगा मेरा आपको सुझाव है कि सेल्फ एवर्नेस, इनोवेशन और रिस्ट टेकिंग एबिलिटी को हमेशा मजबुत बनाए रखियेगा मैं आशा करता हूँ कि आप सब इसी भावना के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे और मुझे भी स्वास हैं कि पचास साथ की आपके पास एक ऐसी पूझी है, अनुभव की पूझी है अनेक एक्सपरिमेंट करते करते आप यहां पहुँचे हैं एक खजाना है आपके पास, यह खजाना भी देश के काम आएगा आप फले, फूले और यहां पर आने वाले हर बच्चा अपना उजवल भविश्य बनाने के लिए आत्म विश्वास के साथ निकल पड़े, यही मेरी आपको शुब कामना है मैं फिर एक बार आपका धन्यवाद इसलिए भी करूँगा कि मुझे आपके बीच आने के लिए कई अवसर मिलते रहते हैं आने ही पाता हूँ, जब मुख्यमंत्री था तो एक बार जरूर पहुच गया था आपके बीच आज फिर इस प्रवित्र धरती पुराने का मोका मिला है मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ कि मुझे इस नई पीडी के साथ रूबर होने का उसर दिया बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत सुपकाम राए